हलो स्टूडेंट, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, कम्प्यूटर स्पीड, लेयर स्टूडेंट, विशली वीडियोज में हमने वीव मेनु के पार्ट टू को कंटेन किया था, जिसमें मैंने आपको वीव मेनु की शारे ओप्संस को बता दिया था, ओकी स्टूडेंट, और आज की इस वीडियोज में हम लोगी इंसर्ट मिनुट को पढ़ेंगे, ओकी स्टूडेंट, वीडियोज को स्टार्ट करने से पहले, यदि आपने कम्प्यूटर स्पीड चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो प्लीज इस सस्क्राइब वाली बटन पर क्लिक करके इसे लाइक कर दिए, तो सेर वाली बटन पर क्लिक करके इसे सेर कर दे, शाथ में वेल ईकन को जुरूट प्रेस करें स्टूडेंट, जिससे की आपको लेटेस्ट users आपको राप्थ होती रहें, okay स्टूडेंट, आईए स्टार्ट करते हैं आज की यसा कि मैंने बताया था आप लोगों को कि मैंने आप लोगों को view विनु के second part को complete करवा दिया था, आज की इस video ची से हम insert one ko start कर रहे हैं, सो student आए इस start करते हैं, student आपको पता है है promise word को चालू करने के लिए मैंने हर बार start करके आपको बताया है कि Windows प्लस R बटन को दबाएं Windows के साथ R बटन को जैसे दबाएंगे Run Dalek Box ओपन हो जाएगा इसमें आपको टाइप करना है Winbird और OK वाली बटन पर क्लिक कर देना है जैसे ही क्लिक कर दोगे student आपको यहाँ MS Word इस्टार्ट होके मिल जाएगा student हम लोग को पढ़ना है insert menu सबसे पहले बता दूँ student यहाँ पर insert की spelling है आपके सामने यहाँ पर है दिख लीजिए insert insert menu है यह पूरा तरीके से insert menu है इनके option को पढ़ना है insert menu को shortcut जो हता है student यहाँ पर alt को दबा के यदि मैं प्रेस कर दूँ यहाँ पर आई तो इससे क्या बन जाएगा मेरा insert menu तो कभी भी आप से कोई भी पूछे कि insert menu को shortcut क्या जवाब देंगे और प्लस आई student आईए देखते हैं इसके first option को student मैंने पीछली वीडियो में जब मैंने view पढ़ाया था लोगो तो मैंने break option आपको पढ़ा दिया था तो student आपको यहाँ पर break बता दें तो MS word में जो break होते हैं student वो break two types के होते हैं break जो है वो two types के हैं first को कहते हैं student यहाँ पर page break और दूसरे को कहते हैं यहाँ पर column break यह दिखी student मैंने आपको यहाँ पर दिखाया column break और page break दोनों को लगा के मैं पिछली वीडियो में दिखा चुका हूँ आपको page break की shortcut होती है control को दबाके यदि मैं enter बटन को प्रेस करता हूँ इससे बनता है आपका page break इसका मतलब होता है आपका column break student आपको समझ में आ गया होगा कि यह page break क्या होता है आपको बता रखा था student अगर page break आपको समझ में नहीं आया है तो प्लीज पीछी वीडियो यानि वीव मेंने की वीडियो को वाच करें आपको हंटर कर स्केंट आपको page break के बारे में समझ में आ जाएगा अगला option दिया है page number page number पे क्लिक करने से आप अपने इस page के उपर क्या लगा सकते है page पे numbering लगा सकते है student यह देखिए मैंने क्लिक किया यहाँ पर आपको option देख रहा है position, position में लिखा है bottom of the page तो page के नीचे यहाँ पर लग रहा है student page का number अगर आप उपर चाहिए तो यहाँ पर क्लिक करके top of the card पेज देखिए top of the page header लिखा हुआ इसका मतलब यह देखिए ऊपर आगया यहाँ पर ठीक है alignment right student यहाँ पर आप center कर देंगे तो बीच में आ जाएगा यह देखिए वीच में आ जाएगा लग जाएगा student यहाँ पर format दिया format में क्या लगएगा 123 लगेंगे ठीक है student आपने देख लिए आप अपने इसाप से बदल भी सकते student मैं okay करता हूँ और यही रहने देता हूँ बस मैं okay पर क्लिक करता हूँ आप ध्यान से देखिएगा जैसे मैं क्लिक करूँगा आप देखिए वीच में यहाँ पर देखिए लग गया है पीज नंबर एक अगला पीज लेंगे तो अटमेटिकल उस पेज का जो नंबर हो क्या हो जाएगा तू हो जाएगा यह दो हजार साथ होता तो आप इसमें 17 प्रकार से डिटा डिटा और टाम को इंसर्ट कर पाते हैं तो एक किसी एक को सब्सक्राइब करता हूं यहाँ पर अपर जिस्ट क्या कर देता हूं इसे उपके क्लिक कर देता हूँ अब ध्यान से देखिए जहां भी करता होगा वहा आप इंसर्ट हो जाए गया देखिए रिस्ट रिस्ट रिस्पेक्ट्फुली आटमेटिकली आया यहां पर इसी में से आपको विद्विनाम यहां पर देखिए को अगर अपत्र लिख रहें तो डियर मैडम आर्फर क्लिक कर देंगे तो भी आ जा रहाए इस्टूडेंट इस तरीकी से आप सारी टेल आंपो क्या कर सकते हैं यहां से इन्सर्ट कर सकती हूँ अपके बार बार की नाम से लिखने से वह आ जाए इसके लिए आपको select करना होगा और आपको insert में जाके कर देना है और यहां पर सिंपल कोई भी नाम लिख देना जैसे मैंने यहां पर लिख दिया educa एतना ही लिखने के बाद मैंने ओके किया इस्टुडेंट अब मैं जहां भी educa लिखूंगा अगला ओप्शन देखते हैं इस्टुडेंट यहां पर इंटनेट में इसमें आपको फार्मूला जमें मिलेंगे देखी इस्टुडेंट करता होते देखे फार्मूला कैसे चलेंगे इस्टुडेंट जब कभी आप टेबल पढ़ लेंगे उस्ट में आपको बताया जाएगा आप जो रिस्कों कर पाएंगे इसको इस समय लीव करते हैं आए देखते हैं अगले उप्शन को अगला अप्शन दिया है पर कोमेंट सिंबल्स ऑप्शन ठीके सिंबल क्या होते है सिंबल इस्टुडेंट आपले न चाहते हुँ इस इंसर्ट में जाओ और सिंबल के क्लिक कर दो यह देखिए आपको सिंबल इसको दिखाई दे रहे हैं एक परसंटेज़ के साइन का यहां पर दिया हुआ है डॉलर साइन है है अप्लेपलाइज साइन है प्लस साइन है जो तो आपको समझ में आया होगा है यहां पर लिखा है एसी डवर आई एसी डवर आई का फूल फॉर्म अवेरिकन स्टेंडर्ड कोड़ पार इंफ़र्मेशन इंटर्चेंज होता है तो इस्टुडेंट मैं यहां पर क्लिक करके अपने पेज पर आ जाता हूं और अगले अप्शन को देखते हैं इंसर्ट मेनु के अगला अप्शन यहां पर दिया इस्टुडेंट यहां पर रिफेरेंस की बात करें इस्टुडेंट इसमें दो आप्शन आपको मिलते हैं लिखने के बाद एंटर कर देता हूं और माल सपोज करूए कि यहां पर कि यह क्या था पर यहां पर यहां पर जाके मैंने इफ्रेंश में जाके फुटनोट पे क्लिक किया तो सबसे पहले बताते फूटनोट किसी भी जिस पे फूटनोट आप लगाएंगे वह उसकी नीचे फूटनोट इंसर्ट होता है मैं क्लिक कर रहा हूँ क्लिक करता हूँ अब द्यान से देखें आप नीचे आ चुका है माल लो क्यों का मतलब देज होता है तो मैंने यहां पर फास्ट लिख दिया इसकी दूसरी इंग्लिश आप दिया पर लिखूंगा वो चीज़ों आप लिखूंगी स्टुडेंट आई होप आप वेस्मुझ मे सब्सक्राइब करने का लिख़ता हूँ इसपर लिख करता हूं तो मैं ड्याट्री वारी प्रवी वास्ट नहीं-पर दिया औरर डी लेकिन राकर अप व्यान ही है करें और क्या करें पर इस पर क्लिक करेंगे इस तरी का भहुआ सब्सक्राइब कर चुकी है। इसे एक वाले फिगर के लिए भी कर लेए नैंड हैं ध्यान तो देखिए दोनों फोटो जावे लिए करूँगा और reference में जाके जैसे में click करूँगा काफन पर अप ध्यान से देखो student automatically वो समझ गया कि यह picture है और उसका नाम क्या दे दिया इसने figure 1 दे दिया है just okay करोगे तो उसका नाम figure 1 में convert हो जाएगा देख लिजी अभी इसके नीचे आपको दिखाएगा figure 1 बटेट हो रहा है ओक है देखें आपए फिगर वन इसका नाम याँ पर आ चुका ऐगा ऐसे अदूसरे बाले को देंगे इस्टूडेंट गलिक करके प्राइल को ले सकते हैं और यहां पर आटूशेफ्स भी आप इंसर्ट कर सकते हैं जैसे यह सब आटूशेफ्स दिया है कोई भी आटूशेफ्स को पैसे सकते हैं और इनकों लेकि आपकर करें सकते हो मरा सकते हो दीक मैं इसको किया स्विछ टुडाइंट किसी तरीके से से नेक्स्ट और तो बेचाएँ है लिए सकते है और ये सब कीये इस्टूडेंंट ठीक है से nic देख लीजिए डाइग्राम डाइग्राम पे क्लिक करेंगे तो यह डाइग्राम भी आप ले चुके हैं इसमें आपने दिखाया होगा कितने पार्ट है इनको मैंने आपको बना के दिखाया था आपने देख लिए स्टुडेंट डाइग्राम क्या होते हैं यह सब आप लोग ने पढ़ा हुआ है पहले से स्टुडेंट इसको मैं छोड़ देता हूं भी आगे देखते हैं अगले अप्सन को टेक्स बॉक्स टेक् कोषैर कली करने से एंब कोई फाइल या इनको वोगी इन्सट कर दोंगे में इ सब्सक्रिखी अगर्च के घरम की लोगा वह एकले ऊसoda ऊजरी नहीं था इसका छोल रही है आपर वहिऑ देख लेता हूं की फाइल को देख लेता हूं कर आप देखिए इस एक एपology सब्सक्राइब करने से क्लिक करने से ओब पर किसी दूसरी शॉप्टएर सकते हो जैसे डाभ इनोगी चाहिंता हम यहाई अगला उपसे इसी बहुए बुक मार्क, बुक मार्क क्या होता है इस्टुडेंट ये देखिए, मालो सब्सक्रों कि आप जो हैं, कोई बुक पढ़ रहे हो, और उस बुक को टीचर्स ने पढ़ाया आपको यहां तक, तो आप क्या करते हो, अपने हिसाब से, आप वहाँ पर कोई एक ट्रिक मार्क देते करते हैं, मैं इसके आगई करते रख दूगा, और सीधे इंसर्ट में जाओंगा, और बुक मार्क पे क्लिक कर दूगा, और बुक मार्क का नाम पूछ रहा है, मैं आप कोई भी एक्स वाईट डाल देता हूं, यहां पर मैंने आरे डाल दिया, यहां पर यहां रवी डाल द यहां पर आया कि नहीं यहां पर आचुका एक नहीं और आपको समझें आचुका होगा कि यह कैसे काम कर रहा है इसका बुकमार्क नेक्स एंट लास्ट ऑप्सन इसका देखिए इस्टुडेंट दिया है पर लिंक पर क्लिक करने से आपके विए वो फाइल ओपन हो जाएंगी लेकिन उस फाइल का क्यवान लिंक खुल के आपको क्या होगा मिलेगा यह देखिए लिंक कहा पर जाहां पर एक कंट्रूल प्लस क्लिक टू फालु लिंक देखिए साइड में लिगा बेकां टूल प्लिक करूंगा इस्टूडेंट करते हो फाइल क्या जाएंगी ओपन हो सब्सक्राइब आपका इक है इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है यह देखिए प्लस कर दिखाता है और इसको ले के लिए क्लिक करते हैं तो फाइल ला जैती आपकी- ओपन फ हो जाती है BD jetzt reference के गणलर के दिखती है Hyperlink तो छहां बताएंगे Hyperlink Blue रंग की दिखती है अपको गण थी दिख़ती है Student I hope आपको समझ में आ गया होगा Video अच्छी लेगी हो तो please Student इसको चैनल को subscribe कर दे- लाइक भी कर दें साथ वेल आइकन भी प्लेश कर देंगे ओके स्टुडेंट कम्प्यूटर स्पीड चैनल की वीडियोट को देखने के लिए आपका धन्यवाद